स्टूडेंट्स, अब हम लोग और भी बहुत सारी बातें सर्कल के बारे में करेंगे और हम लोगों ने perpendicular from the centre of the chord just discuss किया, perpendicular from the centre to the chord. अब हम लोग जा, जा रहे हैं सर्कल थ्रू थ्री पॉइंट्स। अब यहाँ पर एक छोटा सा कॉन्सेप्ट मैं दूंगा, उसको ध्यान से समझिए। अगर कोई लाइन सेगमेंट दिया हुआ है और इस लाइन सेगमेंट का मिड पॉइंट डी है, if a line segment is given and the midpoint of this line segment is D, then इसका अगर मैं यहाँ पर परपेंडिकुलर बनाऊंगा तो कॉन्ग्रुएंसी चैप्टर में बताया गया था कि इस लाइन सेगमेंट पे जितना भी पॉइंट्स होगा, मैं कहीं पर भी कोई भी पॉइंट्स लूं तो वो पॉइंट्स दोनों ए और बी से इक्विडिस्टेंट होगा। अगर x ले लूं तो side angle side, side angle side से ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे। That means X A will be equal to X B. या मैं इसको थोड़ा सा नीचे ले जाऊं, इधर से मैं y से मिला देता हूं, y एक पॉइंट लेता हूं और y से इधर मिला लेता हूं, तो Y A will be equal to Y B. क्यों? क्योंकि ये टू डैश टू डैश बराबर है, ये कॉमन है और ये नाइन्टी नाइन्टी। तो कहीं पर भी कोई भी पॉइंट मैं लूँगा इस परपेंडिकुलर बाइसेक्टर पर, तो ए और बी से बराबर दूरी पर वो पॉइंट रहेगा। इसका उल्टा भी समझे हम, और कहीं पर भी, और अगर मैं बाहर कोई भी पॉइंट लूँगा तो वो इक्विडिस्टेंट नहीं होगा। यानी किसी लाइन का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, ये बड़ा इंपॉर्टेंट बात है, किसी लाइन का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, बाइसेक्टर किसी भी लाइन का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर उस लाइन के दोनों एक्सट्रीमिटीज से, मतलब एक्स एंड वाई से हमेशा, किसी लाइन का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर किसी लाइन सेगमेंट के एक्सट्रीमिटीज से इक्विडिस्टेंट जितने भी पॉइंट हैं उन सब से पास करेगा। मान लीजिए ये पॉइंट अगर मैं कहूँ कि एक्स और वाई से इक्विडिस्टेंट है तो ये इससे जाएगा ही जाएगा।
The perpendicular bisector of any line segment will pass through all the points which are at equidistant from its extremities. ये बहुत इंपॉर्टेंट बात हम लोग समझेंगे सर्कल के बचे हुए कॉर्ड प्रॉपर्टी के बारे में जानने के लिए। आपने क्या समझा कि मान लीजिए किसी ने कहा आपके पास एक मैप है किसी सिटी का और आपसे कहा जा रहा है कि सिटी के होटल और हॉस्पिटल, ये मैप है मान लीजिए, और यहाँ आपको मालूम है यहाँ होटल है और हॉस्पिटल से बराबर दूरी पर एक मकान बनाना है, तो कोई, कोई, आ, आर्किटेक्ट क्या करेगा? What will be the architect do? What will the architect do कि he will join this by a straight line and he will make the perpendicular bisector of, let us name this as AB, and he will tell कि यहाँ कहीं पर भी आप अपना ज़मीन ले लें तो आप होटल से और हॉस्पिटल से बराबर दूरी पर रहेंगे। It is through congruency concept. In certain courses we also called it the locus concept, बिंदु पथ। तो इस बात को हम लोग अब सर्कल में अप्लाई करेंगे। मान लीजिए आपके पास तीन पॉइंट्स हैं जो कि नॉन कोलिनियर है, जो एक स्ट्रेट लाइन पर नहीं है, और आपको एक सर्कल बनाना है जो इन तीनों पॉइंट से होके जाए। तो यहाँ पर हम लोग ए बी को मिला देंगे और उसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर खींच लेंगे, उसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर खींच लेंगे, ठीक है। तो ये लाइन जो होगा ये उन सभी पॉइंट से जाएगा जो ए और बी दोनों से इक्विडिस्टेंट पर होगा। यहाँ पर मैं यहाँ रख लूँगा तो ये पॉइंट ए से और ये पॉइंट बी से बराबर दूरी पर होगा। अब मैं क्या कर रहा हूँ, but now what I am doing is, अभी बी और सी को भी मैंने मिला दिया। अब मैंने इसका भी परपेंडिकुलर बाइसेक्टर खींच लिया। Now I am drawing the perpendicular bisector.
Now the perpendicular bisector of BC will also pass through all the points which are at equal distance from B and C. ये पॉइंट मैं लूंगा तो B और C से दूरी बराबर होगी। अब जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है इन दोनों पॉइंट का, जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है इन दोनों का, तो इसमें what is happening, let us see. ये O पॉइंट है तो चूंकि इस पर है तो OA is equal to OB, and इधर से देखेंगे तो इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर मतलब OB is equal to OC. अब आप देखिए OA is equal to OB and OB is equal to OC, मतलब ये तीनों बराबर है। तो अगर मैं इसको सेंटर लेके और एक सर्कल खींचूंगा तो वो सर्कल इन तीनों पॉइंट को टच करता हुआ जाएगा। तो इसका मतलब है किसी तीन कोलिनियर नॉन कोलिनियर पॉइंट से एक सर्कल हमेशा खींचा जा सकता है। कैसे खींचते हैं हम लोग सर्कल? अगर वो तीन पॉइंट कहीं पर भी था लेकिन तीनों एक स्ट्रेट लाइन पर नहीं होना, मान लीजिए ए बी दो पॉइंट्स हैं और तीसरा पॉइंट सी कहीं पर भी है या एक्स कहीं पर भी है, तो आपको करना क्या है, इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर और इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर खींच लेना। और उससे क्या होगा, मान लीजिए एम पर तो M A is equal to M B और फिर M A is equal to M X. तो अब हम इसको सेंटर लेके और इसको रेडियस लेके एक सर्कल घुमा सकते हैं। We can draw the circle. So this is the case of circle. तो इससे हमें क्या सबसे पहला पॉइंट मिलता है कि सबसे पहले तो ये दो जब भी मैं बना रहा हूं ये डायग्राम, ये सर्कल, और हमने देखा कि हमने यहाँ से परपेंडिकुलर और यहाँ से परपेंडिकुलर बाइसेक्टर खींच लिया, तो ए और बी और सी से एक सर्कल होकर जाता है। तो that means through three non collinear points, collinear points, a circle and only one circle Can pass. अब आप इस बात को समझिए, सबसे पहले तो ये समझ गए, you have understood that a circle can pass, you have understood, okay, a circle can pass. कैसे सर्कल में मिलता है, तो जो तीनों पॉइंट्स दिए होते हैं उनके लाइंस को, उनको लाइन सेगमेंट्स बनाते हैं ज्वाइन करके, और फिर उनका हम परपेंडिकुलर बाइसेक्टर खींच लेते हैं। लेकिन परपेंडिकुलर बाइसेक्टर जो है वो एक स्ट्रेट लाइन है, दो straight line can meet only on one point, two straight line lines can intersect only at one point. Now that means if there is a center, then there is only one center, and therefore through three collinear point, non-collinear points, there is a circle which passes, and there is only one circle. Did you understand? There is only one circle. So now we further move ahead, then अगर what will happen कि अगर 2 points है तो उनसे कितना सर्कल जा सकता है, अगर 2 पॉइंट्स है तो उनसे कितना सर्कल हम लोग खींच सकते हैं। मान लीजिए ए बी, इससे कितने थ्रू थ्री, थ्रू थ्री और 2 पॉइंट्स, थ्रू थ्री और 2 पॉइंट्स, ये दोनों पर डिस्कशन चल रहा था अभी। Through 2 points how many circles can pass, how many circles can pass, that we have to see. तो हम लोग ए बी को ज्वाइन कर लेते हैं, इसका मिड पॉइंट ले लेते हैं, we take the mid point. अब इसके परपेंडिकुलर बाइसेक्टर को हमने खींच लिया, we drew the perpendicular bisector. अब हम जानते हैं कि ये सभी, मान लीजिए इसी को हमने सेंटर लिया और इन ए, ओ ए और ओ बी को रेडियस लेके एक सर्कल खींच दिया, तो एक सर्कल तो ये हो गया। फिर अगर मैं यहाँ से लूँगा तो ये रेडियस लेके अगर मैं एक सर्कल खींचता हूँ तो एक और सर्कल, सर्कल हो गया। अगर मैं यहाँ से ले लेता हूँ तो एक और सर्कल जा रहा है। इस तरह से अगर कोई भी पॉइंट ले रहा हूँ उसको सेंटर लेके एक सर्कल खींच सकता हूँ, तो millions of infinite numbers of circle can pass through 2 points and 3 points में। सो हम लोग यहाँ लिख सकते हैं infinite numbers, infinite number of circles, of circles can pass through 2 points.
तीन पॉइंट के बारे में भी पढ़ा कि three points, three non collinear point से एक ही सर्कल पास करेगा, लेकिन अगर थ्री कोलिनियर पॉइंट्स होगा तब क्या होगा? इन तीनों पॉइंट से होके कितने सर्कल जाएंगे? अनेक, एक या एक भी नहीं। Let us try to see, देखा जाए क्या होता है। तो तरीका तो वही अपनाएंगे कि अगर हमको ए और बी से, अगर ए बी का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर लेंगे तो ये उन सभी पॉइंट्स को टेकअप करेगा जो ए और बी से बराबर दूरी पर है, और यहाँ पर इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर खींचेंगे तो उन सभी पॉइंट से पास करेगा जो बी और सी से बराबर, लेकिन ये दोनों कभी इंटरसेक्ट नहीं करेंगे क्योंकि ये दोनों perpendicular on the same line है। ए बी सी एक स्ट्रेट लाइन है, कोलिनियर पॉइंट मतलब क्या, they lie on the same straight line. तो सेम लाइन का परपेंडि पर दो परपेंडिकुलर खींचेंगे तो दे वोंट बी मीटिंग। तो अगर ये तो उन सभी पॉइंट से पास करेगा जो ए और बी से बराबर दूरी पर है, और ये उन सभी से पास करेगा बी और सी से बराबर, लेकिन ये जब तक इंटरसेक्ट नहीं करेंगे तो एक ऐसा पॉइंट नहीं मिलेगा जो ए और बी और सी तीनों से बराबर है। Therefore no circle can be drawn through three collinear points. Okay, तो ये बात हो गई। नाउ व्हाट हैपेंस, अब इससे हमको फायदा क्या इस कॉन्सेप्ट को जानने से? मान लीजिए कि कभी किसी जगह पर सर्कल आपने बनाया और आपको उसका सेंटर खोजना है, या कोई सर्कल गलती से कोई बना के चला गया और उसके सेंटर को आप नहीं जान पा रहे हैं, उसके सेंटर को आप नहीं जान पा रहे हैं, सेंटर खोजना है, तो हम लोग एक कॉर्ड खींचेंगे और दूसरा कॉर्ड खींचेंगे, और लेकिन दोनों को पैरेलल कॉर्ड्स नहीं होना चाहिए। तो ए बी का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर जाएंगे, खींचे, खींचेंगे तो वो उन सभी पॉइंट से होकर जाएगा जो ए और बी से बराबर दूरी पर है। एंड बी सी का if we draw a C D का perpendicular bisector, that will pass through all the points which are at equal distance from C and D. So the center will be always at equal distance from C, D, A, B. So the point of intersection will give the center. The point of intersection will be giving the center. हम लोग सेंटर खोज लेंगे। मान लीजिए आप आर्किटेक्ट हो गए और एक इनकम्प्लीट आर्क है आपके पास, अब आपको इसका सेंटर खोजना है और फर्दर कंप्लीट करना है सर्कल को। Then what will happen? Again do the same thing.
आप तीन पॉइंट लेते हुए you draw arc, uh, chords, chord बना दीजिए थोड़ा सा। अब इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ए बी के खींच लेंगे और ए सी का भी परपेंडिकुलर बाइसेक्टर खींच लेंगे। इनको जब मिला देंगे तो you will get the centre, और इसको सेंटर लेके आप हम लोग एक सर्कल ड्रॉ कर सकते हैं and you will get the circle. So this is the real use of this कि आप आर्किटेक्ट बने हैं and you want to know and you want to complete a circle, you want to know the center of the circle and it is not visible, या कोई डायग्राम है और उसका उसमें सर्कुलर पार्ट है and you have to notice that. Plus इसके बहुत सारे कॉन्सेप्ट है और इससे आपको ये भी पता चलता है कि किसी लाइन सेगमेंट में मान लीजिए कि you become an architect and the minister tells you that एक ऐसे जगह पर हमें अपना सीएम हाउस चाहिए, से फॉर एग्जांपल जो, जो, हाँ, जो से फॉर एग्जांपल एक, आ, आ, कोर्ट से और से फॉर एग्जांपल आपको हॉस्पिटल से और से फॉर एग्जांपल होटल से बराबर दूरी पर है और आपको विजिबल है ये तीनों जगह नक्शे में, hospital, mall and से फॉर एग्जांपल, आ, पुलिस स्टेशन। तो simply if you want to have a house which is at equal distance from, or the CM house should be at equal distance from this, then as an architect what you have to do, you have to draw actually the circle passing through these three points. तो इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर खींच लीजिए और इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर खींच लीजिए और इसको सेंटर लेते हुए इन तीनों से एक सर्कल घुमा दीजिए। तो ये जगह पर आप अपना गवर्नर हाउस या सीएम हाउस या आपके हिसाब का हाउस बन सकता है, डिपेंडिंग ऑन अपॉन आप क्या बनते हैं अपनी लाइफ में। So we finish up this part.